नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज बैयार और मैं हूँ अभिसेक मिस्रा लोक जनसक्ती पार्टी राम बिलास यानी चिराग पासवान की पूरी तरह से चुनाओ के मोड में हैं हाला कि लोग जनसक्ती पार्टी रामिलास के जो रास्की अध्यक्षे चिराग पासवान वो एक बार नहीं कई बार ये कह चुके हैं कि बिहार में मद्यावदी चुनाओ का होना तय है और हाल के दिनों में उन्होंने लगतार ये कहा है कि जेडियू बीजेपी के बीच करिश चुके ठीक नहीं है दोनों दलों के बीच इस तरह से टकराव सामने आ रहा है उससी ये साफ है कि इंडिये में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है और बिहार मद्यावदी चुनाओ की और बढ़ रहा है हाला कि चिराग पासवान ने यह भी कहा कि सत्ता के लिए दोनों एक दो दल एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं इतनी लड़ाई जगड़े के बावजूद इतने मत्वेदों के बावजूद तो चिराग पासवान को यह लगता है कि बिहार में मद्यावदी चुनाओं होने जा रहा है और चिराग पासवान को क्या लगता है जिस तरहीके से बिहार की राजिती का घटना करम रहा है और जिस कई बार यह ऐसी चीज़े सामने आती हैं उसलिए लगता है कि बिहार मद्यावदी चुनाओं की तरब बढ़ रहा है तो चिराग पासवान और उनकी पार्टी मद्यावदी चुनाओं की तयारी में जुटी हुई है प्रदेश अध्यानकारी ये निकल कर सामने आ रही है कि इस वक्त भी एक बैठक चल रही है जो दो पहर एक वज़े से सुरू हुई है हो सकता है जब आप ये वेडियो देख रहे हो बैठक खतम हो गई हो लेकिन ये बैठक बहुत अहम मानी जा रही है इस बैठक को बहुत अहम माना इसलिए जा रहा है क्योंकि पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष राजु तिवारी और पार्टी के राश्टी प्रवक्ता द कि इस बैठधक में पारी के जितने प्रवक्ता पार्क के जितने प्रवक्ता तैयार हो रहा है। उनका प्रफॉर्पilde है। उनके प्रफॉर्मेंस की тогда कि प्रथरतिश्न की समिछा कि और उसके बाद जिनका प्रफॉर्मेंस ठीक नहीं है जो नौन प्रफॉर्मिंग स्पोक परसन है यानि खराब प्रदर्वसन वाले जो प्रवक्ता हैं उन पर गाज गिर सकती है उनका डिमोशन हो सकता है या उनको कोई दूसरी सजा मिल सकती है यह जानकारी निकल कर सामने आ ले हुई कल पटना में मिलन समारो हुआ तो लागतार एक्सन मोन में है चिलाक पासवान की पार्टी और इस वक्त भी एक अहम बैठक जिसकी जानकारी हमने आपको बताई है देखना होगा इस बैठक में जिस तरीके से रिकोर्ट कार्ट तयार हो रहा है तो किस प्रवक्ता प्रगाज गिरती है या नहीं गिरती है लेकिन इस वक्त में समिच्चा हो रही है यह जानकारी निकल कर सामने आ रही है पार्टी अपने प्रवक्ताओं के परफॉर्मेंस की समिच्चा कर रही है बहुत बहुत धन्यवाद